हवस का भूका ये दरिंदा कोई साधारन आदमी नहीं है बलकि एक अथिकारी है जो अश्लीलता की सभी हदे पार कर चुका है जी हाँ उत्तर प्रदेश सचीवाले के बापु भवन में तैनाद अनुसचीब इच्छाराम अधिनस्त कम्प्यूटर ओप्रेटर से छेड़ छाड़ वाश्मील हरकते करता रहा आरोब है कि महिला इच्छाराम की पर 2018 से जेल रही थी गिरूद करने पर नौकी से निकलवाने की धमकी देता रहा जिसके कारण महिला ने उसकी हरकतों को नजर अंदास कर दिया और किसी अधिकारी से शिकायत नहीं की जिसके कारण इच्छाराम पूरी तरहों से बेलगाम हो गया और वे अक्सर कार्याले में ही उसके साथ अश्लील हरकते करने लगा अक्टूबर में कार्याले में काम करने के दौरान इच्छाराम ने महिला कर्मचारी से छेड़ छाड़ की परेशान होकर पिडिता ने 29 अक्टूबर को हुसेन गंज ठाने में तहरीर दी जिस पर पुलिस ने मुकदम दर्च कर लिया लेकिन आरोपी ये घरबतारी नहीं की बताया जाता है कि हुसेन गंज लाखे में रहने वाली महिला 2013 में बापू खवन में कंप्यूटर ओपरेटर के पद पर तैनात हुई थी पीडिता का आरोप है कि 2018 से च्छारा मियादव अनुस अचिव के पद पर तैनात है विभाग में आने की बात से ही अनुस अचिव महिला के साथ अश्रील हरकते करने लगा और काम करने के दौरान ही आरोपी कई बात अश्रील हरकते कर चुका है लेकिन नौकरीव सामाजिक बंदिशों के डर से पीडिता चुक थी महिला के मुताबिक इच्छाराम उस पर शादी करने का दबाव बना रहा था और विरोध करने पर संविदा खत्म कराने की धंकी दीता था इतना ही नहीं महिला द्वारा विरोध करने पर उसके साथ गाली गुलोज भी की जाती थी खुडिता के मताबिक कारेले में काम करने के दौरान भी छराम सहकर्मियों के सामने ही उसके साथ अश्डील हरकते करता रहा सभी कर्वचारियों को वे धंका कर रखता था जिसके कारण अनुस अचिव का कोई भी विरोध नहीं करता था लेकिन एक दिन महिला के साथ हो रही गलत हरकत का वीडियो सहकर्मियों तयार कर लिया जिसे मुकदमा धर्ज कराने के दौरान पुलिस को सौपा गया आपको बता दें कि बुदवार की शाम को महिला से श्डील हरकत करते हुए इच्छाराम यादव का वीडियो सोशल मीडिया प्लेट फॉर्म पर वाइरल इंस्पेक्टर हुजायन गंच को फटकार लगाई वही पुलिस टीम तयार कर आरोपी अनुसचिव को ततकाल गिरफतार करने के लिए रवाना किया गया देर रात ही पुलिस ने आरोपी अनुसचिव को गिरफतार कर लिया इस मामले में अपर मुख्य सचिव सचिवा ले प्रशासन हेमंत राम ने बताया कि छराम की निलंबन की प्रक्रिया चल रही है उसे निलंबित किया जा रहा है बताया जा रहा है कि निलंबन का प्रस्ताफ तयार कर मुख्य मंत्री के अनुमती के लिए भेचा रहा है सहमती आते ही निलंबन आदेश जारी हो जाएगा वहीं कि पिडिता की शिकायत पर भी कारवाही नहीं हुई तब मचपूरी में उसे वीडियो वाइरल करना पड़ा। प्रियंका ने महिला कर्मी की हिम्मत की सरहाना करती हुए कहा कि इस तरह की घटनाओं से पिडित सभी महिलाएं एक जुट होकर लड़ाई लड़े। कॉंग्रेस उनका साथ देगी। CIN News के लिए Bureau Report